हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस सेशन में हम सात क्रिस्टल समूह कहने का तात्पर्य, पिछले टॉपिक में हमने एकक कोष्टिका के पैरामीटर जिसमें तीन भुजाएँ ए बी सी, तीन कोण अल्फा बीटा और गामा, इनका अध्ययन किया। आज हम इन तीन भुजाओं, तीन कोणों के आधार पर सात क्रिस्टलों का निर्माण करेंगे। सात प्रकार के क्रिस्टल बनाएँगे जिनमें हम उनकी क्रम से भुजाएँ देखेंगे। अल्फा बीटा गामा कोण समान है, असमान है, कितने डिग्री के बने हुए हैं, इनके आधार पर जो क्रिस्टल बने हुए हैं उनका अध्ययन करेंगे। इस सारणी में आप देखिए, इस सारणी में कॉलम बनाए गए हैं, क्रिस्टल का नाम, अक्षीय दूरियाँ, जिस अक्ष के ऊपर जो भुजा है वो भुजाएँ कैसी हैं और उन भुजाओं के मध्य बनने वाला कोण बराबर या कितने डिग्री का है। फिर उस क्रिस्टल के जो एग्जाम्पल हैं कि कौन सा यौगिक है वो इस प्रकार के क्रिस्टल की संरचना को दर्शाता है। नंबर एक, इसमें घनीय संरचना। जो पहला क्रिस्टल है वो कौन सा है? घनीय, यानी उसकी जो संरचना होगी वो एक घन के समान होगी। और घन में हमें पता है कि घन की जो भुजा होगी, तीनों भुजा ए बी और सी, तीनों भुजाएँ क्या हैं? बराबर हैं। ए भुजा equal to B equal to C, तीनों भुजाएँ समान है। अल्फा बीटा गामा तीनों कोण समान है और उन तीनों के मान 90 डिग्री, कहने का मतलब उनके मध्य प्रत्येक भुजा के मध्य 90 डिग्री का कोण बना हुआ है। तो दिमाग में एक घन की संरचना, कहने का मतलब कमरे की संरचना आ जानी चाहिए और उस कमरे की जो भुजा है, मतलब उसकी जो दीवार है, वो तीनों दीवारें समान लंबाई की है और उनके मध्य आपको पता है जो कोण होगा वो 90 डिग्री का होगा। इसके एग्जाम्पल NaCl, नमक, पोटेशियम क्लोराइड, KCl, zinc sulphide, जिसको हम एक इसका दूसरा नाम और है यशद ब्लेंड के नाम से इसको जानते हैं। आगे वाला जो संरचना क्रिस्टल की द्विसमलंबाक्ष, नाम देखिए द्विसमलंबाक्ष, यानी दो भुजा क्या हो जिसके अंदर दो भुजा तो समान होगी और तीसरी भुजा असमान होगी। तो देखिए ए और बी तो बराबर हैं लेकिन सी बराबर नहीं है। अक्षीय कोण जो इनके मध्य कोण है वो वही समान रहेंगे, अल्फा बराबर बीटा बराबर गामा, और उनके मान वो सभी कोण हैं, मतलब अल्फा है वो भी 90 डिग्री है, बीटा है वो भी 90 डिग्री है, गामा भी 90 डिग्री। श्वेत टिन, SnO2, ये इसके एग्जाम्पल हैं। इसी प्रकार देखिए विषम लंबाक्ष, विषम लंबाक्ष नाम से पता चलेगा विषम लंबाक्ष यानी कोई भी भुजा है वो समान नहीं है, प्रत्येक भुजा एक दूसरे से भिन्न है। तो ए बराबर नोट यानी A not equal to B not equal to C, alpha beta gamma इनके मान ये तीनों बराबर है, प्रत्येक कोण 90 डिग्री का है। गंधक और K N O three potassium nitrate. आगे देखिए षटकोणीय, ये संरचना है, ये मोस्ट है षटकोणीय संरचना, क्योंकि यहाँ से प्रश्न आने वाला जो प्रश्न है वो षटकोणीय संरचना और एक ये जो त्रिनक्ताक्ष संरचना है यहाँ से पूछा जाता है। षटकोणीय में देखिए, षटकोणीय के लिए हम क्या कहेंगे, षटकोणीय के लिए A equal to B not equal to C, alpha और बीटा कोण बराबर है और 90 डिग्री है और इनका जो गामा कोण का मान है वो 120 डिग्री है। ग्रेफाइट, इसके example magnesium, zinc oxide, Z N O. त्रिसमनक्ताक्ष, त्रिसमनक्ताक्ष में A equal to B equal to C, alpha beta gamma ये तीनों कोण समान है लेकिन 90 डिग्री नहीं है। एग्जाम्पल कैल्साइट और क्वार्ट्ज। क्वार्ट्ज आपको पता है क्वार्ट्ज की इकाई क्या है, S I O two, S I O two. आगे है एक नक्ताक्ष, एक नक्ताक्ष में A not equal to B not equal to C, alpha और गामा विशेष यहाँ भी है, अल्फा और गामा 90 डिग्री है और बीटा कोण है वो 90 डिग्री नहीं है। इसके एग्जाम्पल एक नक्ताक्ष गंधक। आगे त्रिनक्ताक्ष, A not equal to B not equal to C, alpha जो कोण है वो बीटा कोण और गामा कोण तीनों बराबर नहीं है और उनका मान 90 डिग्री भी नहीं है। Example K two C R two O seven और H three B O three. एक बार आप पुनः देखो कि इस सारणी के माध्यम से हमें ये पता चलेगा कि क्रिस्टल है वो कितने प्रकार के हैं। क्रिस्टल सात प्रकार के हैं और इनमें पूछे जाने वाला जो प्रश्न है वो यही है कि इसमें से प्रश्न है वो अक्षीय दूरी और अक्षीय कोणों में से प्रश्न आता है। कोई भी क्रिस्टल, मान लो षटकोणीय, मैंने यहाँ विशेष लिखा है, षटकोणीय संरचना के लिए पूछा जाता है कि षटकोणीय क्रिस्टल के लिए अक्षीय दूरी और अक्षीय कोणों के मान लिखिए। एक नंबर का प्रश्न पूछा जाए तो ए बराबर बी और सी उसके बराबर नहीं है इन दोनों के। अल्फा और बीटा कोण का मान 90 डिग्री है, लेकिन गामा कोण का मान 120 डिग्री है। इस चित्र में देखिए, ये जो संरचना है वो घनीय संरचना है। यहाँ घनीय संरचना और घनीय संरचना के डायग्राम में देखिए कि भुजा है ए, बी और सी, तीनों का मान क्या है, बराबर है। और कोण आप इस चित्र के माध्यम से देख सकते हैं, क्रिस्टल में जो कोण है वो प्रत्येक कोण, अल्फा कोण 90 डिग्री का है, बीटा कोण भी 90 डिग्री का है और जो गामा कोण बना हुआ है वो भी 90 डिग्री का है। आगे बात करेंगे द्विसमलंबाक्ष की। द्विसमलंबाक्ष में A equal to B not equal to C, ये आप ध्यान रखना। इसमें, इसमें जो अक्षीय दूरियां हैं A equal to B not equal to C, इसकी अक्षीय दूरियां इस प्रकार हैं। और इसमें आप देखोगे अल्फा कोण 90 डिग्री का, बीटा कोण 90 डिग्री का, गामा कोण 90 डिग्री का। इसी प्रकार विषम लंबाक्ष में आप देखिए, विषम लंबाक्ष में सारे जो सारी भुजाएं हैं वो बराबर नहीं है, तो हम इसके लिए हम लिखेंगे A not equal to B not equal to C, यानी A not equal to B not equal to C, तीनों के लिए भुजा ए समान है और अल्फा, बीटा और गामा प्रत्येक का कोण आप देखोगे 90 डिग्री है। ये संरचना मोस्ट है, इसी की बात हम कर रहे थे। षटकोणीय, षटकोणीय संरचना में मैंने पहले ही आपको कह रखा है कि इसके अंदर इसके अंदर क्या होगा, अक्षीय दूरियों की बात करें तो दो भुजा तो समान होगी, ए बराबर बी, लेकिन तीसरी भुजा समान नहीं होगी। ए बराबर B not equal to C. और यहाँ हम एक विशेष बात और, अक्षीय कोणों के मान, अल्फा कोण का मान 90 डिग्री, बीटा कोण का मान 90 डिग्री, लेकिन गामा कोण का मान कितना 120 डिग्री। तो ये आपको ध्यान रखना है, अल्फा बीटा दोनों क्या हैं, बराबर हैं, और एक का मान कितना 90 डिग्री, और जो गामा है उसके लिए 120 डिग्री। ये यहाँ से षटकोणीय का प्रश्न पूछा जाता है। आगे ध्यान दीजिए, आप आगे देखोगे तो आपको पता चलेगा त्रिसमनक्ताक्ष। त्रिसमनक्ताक्ष में जो दूरियां हैं वो क्या रहेगी, समान रहेगी। ए बराबर बी बराबर सी, ए बराबर बी बराबर सी, अक्षीय दूरियां। और कोणों के होंगे त्रिसमनक्ताक्ष में जो कोण होंगे वो अल्फा बीटा गामा बराबर होंगे, लेकिन 90 डिग्री नहीं होंगे। आप यहाँ देखो इस डायग्राम में 90 डिग्री है क्या? नहीं, 90 डिग्री नहीं है। एक नक्ताक्ष में तीनों भुजाओं के मान अलग हैं, ए बराबर not B not to C, यानी A not equal to B not equal to C. और यहाँ गामा कोण का मान 90 डिग्री, अल्फा कोण का मान 90 डिग्री और बीटा कोण का मान 90 डिग्री नहीं है। इसी प्रकार त्रिनक्ताक्ष, त्रिनक्ताक्ष का प्रश्न पूछा जाए तो बस इजी है। इसके लिए अक्षीय दूरियां ए बराबर यानी A not equal to B not equal to C, alpha not equal to beta not equal to gamma और नॉट इक्वल टू 90 डिग्री। ये यहाँ इसका प्रश्न बनता है। दो से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, षटकोणीय से या त्रिनक्ताक्ष से, या फिर इनके एग्जाम्पल हैं जो मैंने आपको बताए हैं कि एग्जाम्पल किस प्रकार के हैं, वो एग्जाम्पल आपको।